Hello, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, whatever you feel connected with me. दोस्तों आज वीडियो में बहुत बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ। जहाँ दोस्तों बिहार में नया अमीन की जो भर्ती आई थी ना दोस्तों, उससे रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट मैं लेकर के आया हूँ, है ना। थोड़ा लेट हूँ और थोड़े वीडियो कम आ रहे हैं अपने चैनल पर, लेकिन जो भी आएंगे कंटेंट एकदम पावरफुल मिलेंगे आपको। तो दोस्तों यहाँ पर अमीन भर्ती में फिर से एक बार पेच फंस गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अब एग्ज़ाम के ज़रिए एग्ज़ाम में पास होंगे, उसके बाद अमीन की नौकरी मिलेगी या फिर मेरिट बेस पर जो है आपकी नौकरी मिलेगी, इस बात पर चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। दूसरी बात, क्या फिर से होगा अप्लाई? अगर एग्ज़ाम लिया जाएगा तो जाहिर सी बात है अप्लाई फिर से लिया जाएगा, है ना, ये चीज़ आप लोगों को पता ही है। उसके बाद अगर एग्ज़ाम लिया जाएगा या फिर जो भी प्रोसेस होंगी तो कौन से विभाग कराएंगी, उसके बारे में भी जानकारी मैं देने वाला हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है यहाँ पर LRC New niymavali क्या है। जी हाँ दोस्तों, ज़रा सा हम नया नियमावली जो है देख लेते हैं और बहुत बड़ी अपडेट ये दोस्तों, आप लोग कहिएगा तो गुड न्यूज़ भी हो सकता है और एक तरह से बैड न्यूज़ भी हो सकता है। तो क्या है जानकारी, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं देने वाला हूँ, वीडियो में बने रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल पर आ जाए। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले चैनल पर आए दोस्तों, इस तरह चैनल पर आ जाएं। जी हाँ दोस्तों, चैनल पर आने के बाद ये जो सब्सक्राइब बटन दिख रहा है ना दोस्तों, आपको इसको सब्सक्राइब कर ही लेना है। इस तरह सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजिएगा और ये जो ऑप्शन है ऑल वाला ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि जैसे ही कोई नया वीडियो मैं डालूंगा ना, उसका नोटिफिकेशन फटाक से आपके मोबाइल पर आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, Latest Update की अगर मैं बात करूँ तो Latest Update में यहाँ पर देखिए बासठ हज़ार पदों पर पुलिस की भर्ती बहुत जल्द आने वाली है, है ना, और बहुत जल्द ही अच्छी खबर है। यहाँ पर मैट्रिक इंटर जो भी पास छात्र हैं वो देख सकते हैं। आंगनबाड़ी में भी वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है, केबीएस की वैकेंसी आ चुकी है। दोस्तों ये सारी अपडेट आपको इस चैनल पर देखने को मिलता है। दोस्तों LRC विभाग से रिलेटेड कोई भी तरह की अपडेट के लिए आपको जो है क्या करना है, चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आना है। इस तरह आइएगा ना, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आइएगा तो यहाँ पर बहुत सारी प्लेलिस्ट आपको दिखेगी, जिसमें आपको जो है LRC का स्पेशल प्लेलिस्ट बना हुआ है, LRC PRD और उसके बाद जो है BTSC का, तो ये तीनों का जो है कंबाइंड प्लेलिस्ट बना हुआ है, अलग अलग भी है, तो आप इजीली आकर के यहाँ पर वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं, जो भी अपडेट नहीं होती है उसके बाद बनिस्बत। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सॉरी टू से, तो यहाँ पर देखिए ये बिहार का अपडेट है, जो भी अपडेट डालता हूँ यहाँ से, और ये देखिए BTSC का ऑल अपडेट मिलेगा यहाँ पर। LRC का ट्रेनिंग से रिलेटेड जो था अपडेट वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा, एग्जाम बेसिस अगर बहाली होगी तो आप इस वीडियो को ज़रूर हमारे चैनल पर देखिएगा, एक बार ज़रूर खोजिएगा, यकीन रखिए। और PRD का अपडेट देख सकते हैं और LRC का भी दोस्तों यहाँ पर प्लेलिस्ट बना हुआ है। ये देखिए Bihar LRC update, बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर मेंशन होती है, आप ज़रूर देखा कीजिए। चलिए डायरेक्ट अब हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
दोस्तों आज की डेट में ये देखिए नोटिस जारी हुआ है LRC विभाग से। उससे पहले पेपर कटिंग के माध्यम से बहुत सारी दिए बात दी जा रही थी कि ऐसे है वैसे है, ऑनलाइन एग्जाम होगा, आपकी बहाली कैंसिल होगी, ऐसे है वैसे है, हर तरह की बात दी जा रही थी। मैं चाहता तो वीडियो बना करके डाल देता और आप लोग देखते, लेकिन नहीं, कंटेंट पावरफुल होना चाहिए, उसके बाद ही वीडियो बनेगी। तो यहाँ पर देखिए साफ साफ जो है विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी विज्ञापन संख्या जो है जीरो पाँच दो हज़ार बाईस, विज्ञापन संख्या जीरो छः दो हज़ार बाईस, विशेष सर्वेक्षण कानून कानून को विशेष सर्वेक्षण अमीन और जो है लिपिक के पद पर जो बहाली विज्ञापन आया था को रद्द किया जाता है। यहाँ पर डायरेक्ट देखिए, ये देखिए लिखा गया है रद्द किया जाता है। उसके बाद लिख रहा है उक्त अधि अधिसूचना से प्रावधानित नियम के आलोक में बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद परीक्षा पार्षद यानी कि BCECE बोर्ड के माध्यम से जो है विज्ञापन प्रकाशित की जाएगी, जिसमें विज्ञापन के शर्तों के अनुरूप योग्य अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। पॉइंट टू बी नोटेड, है ना। ये तो बात हुई। और देखिए अभी अभी ये नोटिस आया है बाईस बारह दो हज़ार बाईस का ये अपडेट है। नीचे आइएगा दोस्तों, ये पेपर के माध्यम से बहुत सारी बात बताई जा रही थी। विशेष सर्वेक्षण अमीन का चयन परीक्षा से, है ना। देखिए विशेष सर्वेक्षण मानदेय संविदा नियोजन नियमावली 2019 में संशोधित की सहमति दी गई है दी गई, लेकिन लिखित परीक्षा के आधार पर संयुक्त बंदोबस्त पदाधिकारी, विशेष सर्वेक्षण कानून को विशेष सर्वेक्षण अमीन, विशेष सर्वेक्षण लिपिक और कार्यालय परिचारी का चयन किया जाएगा। पहले अंकों के आधार पर चयन का प्रावधान था। वहीं बिहार समाहरणालय लिपिकीय संवर्ग भर्ती एवं सेवा शर्त नियमावली दो हज़ार ग्यारह में संशोधन की स्वीकृति दी गई है। औरंगाबाद सदर अस्पताल के चिकित्सक डॉक्टर कुमार सुमन को वर्ष 2006 में अनुपस्थिति रहने पर सेवा से बर्खास्त किया गया। तो ये चीज़ तो अलग बात है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर नियमावली में संशोधन हो चुका है फाइनली और नोटिफिकेशन बहुत जल्द देखने को मिलेगा। दोस्तों आप लोग को एक बार कमेंट करके बताना पड़ेगा कि ये एग्ज़ाम जो है मेरिट बेस पर होना चाहिए या फिर एग्ज़ाम जो है, सॉरी, एग्ज़ाम जो है एग्ज़ाम के लेकर के जो है बहाली होना चाहिए या फिर मेरिट बेस पर बहाली होना चाहिए। प्लीज़ कमेंट ज़रूर करके बताइएगा ताकि आप लोग का ओपिनियन मैं देखना चाहता हूँ, है ना। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, इसमें भी देखिए बहुत सारी बात इसी से रिलेटेड बताई जा रही है। BCEC बोर्ड जो है कराएगी, है ना। नीचे आइएगा तो इसमें भी वही बात बताई जा रही है, प्रवेश संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद को जिम्मेवारी दी गई, नियमावली में संशोधन, ये सारी बात यहाँ पर मेंशन है, ऑलरेडी आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों। नीचे आइएगा दोस्तों, ये भी देखिए भूमि सुधार विभाग में दस हजार पदों पर नई प्रक्रिया से बहाली, फिर से जमा होंगे आवेदन। अब लीजिए, आप जो आवेदन दिए थे ना दोस्तों, वो आवेदन किसी काम का नहीं रहा, फ्री था, फ्री में ख़त्म हो गया वो, है ना। अब जो आवेदन होगा वो आपको BCE फिर BC BCEC बोर्ड के माध्यम से आपको जो है ऑनलाइन अप्लाई करने होंगे, फिर आपको एग्ज़ाम लिया जाएगा आपका, और एग्ज़ाम लेने के बाद देन आफ्टर आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा। ये बात देखिए क्लियर कर दिया गया है। नीचे आइएगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए सत्रह सौ सड़सठ अमीनों की बहाली का रास्ता साफ, ये आ, जो है इसी बोर्ड के माध्यम से लिया गया था, आ, बिहार संयुक्त पार्षद परीक्षा बोर्ड के माध्यम से। यहाँ पर आइएगा दोस्तों, इसमें लास्ट में एक बात मेंशन किया गया है, पूरा बात को नहीं आ, मैं कहूँगा। जैसे देखिए यहाँ सत्रह सौ सड़सठ पदों पर बहाली के लिए तीन माह के भीतर विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया था। जब पेच फंसा था पर बहाली के शैक्षणिक योग्यता के लिए योग्य योग्यता राज्य सरकार के विज्ञापन प्रकाशित की थी, वह प्रावधानों के अनुरूप नहीं थी। बिहार अमीन कैडर रूल के अनुसार उम्मीदवार को टेन प्लस टू उत्तीर्ण होने के साथ ही अमानत की डिग्री या आईटीआई द्वारा सर्वेयर की डिग्री प्राप्त होनी चाहिए। राज्य सरकार ने राजस्व विभाग द्वारा निकाले गए विज्ञापन, ये तो सत्रह सौ सड़सठ पदों के बारे में बहाली के बारे में बात कर रहा है। और नीचे देखिए जो दिखा गया है यहाँ पर प्रकाशित विज्ञापन को हाईकोर्ट चुनौती दी थी। कोर्ट सभी पक्षों को सुनने के बाद विज्ञापन रद्द करते हुए नए सिरे से विज्ञापन निकाल कर नियुक्ति करने का निर्देश दिया। दोस्तों यहाँ पर ये तो बात हो गई आपका, देखिए सभी जगह हर जगह ये अपडेट मेंशन है दोस्तों, हर जगह अपडेट मेंशन है, तो हर जगह जब वही बात है तो आप लोगों ने देखा तो एक बात तो क्लियर हो गया कि आपका एग्ज़ाम होने वाला है, है ना। एग्ज़ाम हो करके आपकी बहाली प्रक्रिया होगी। दूसरी बात, अप्लाई भी आपको फिर से करने होंगे। कौन से विभाग आवेदन लेगा तो B C E C E board आपका आवेदन लेगा। अब चलिए न्यू नियमावली क्या है इसके ऊपर थोड़ा सा एक नज़र हम लोग देखते हैं। दोस्तों सभी नियमावली जो भी ये नियमावली आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा, BTSC, PRD और LRC का ग्रुप बना हुआ है जिसमें 1305 मेंबर जुड़ चुका है। दो एक मेरा कॉपी भी किया है कोई साथी ग्रुप बना करके, उसमें 900 मेंबर है, वो मेरा ग्रुप नहीं है दोस्तों, है ना। आप किस में ज्वाइन कीजिएगा, 1305 मेंबर जिसमें होगा, पहले से ही बना हुआ है ये ग्रुप आपका 2019 से ही बना हुआ है और शुरू से पुरानी बहाली से लेकर के उससे पहले से लेकर के सभी प्रक्रिया को मैंने बारीकी से अपडेट दिया है, बाज़ाब्ता क्लास भी लिया है, है ना। तो आप हमारे साथ जरूर बने रहेंगे एक एक अपडेट के लिए LRC विभाग से, BTSC, PRD विभाग से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए नियमावली के बारे में, यहाँ पर सारी नियमावली के बारे में संक्षिप्त नाम विस्तार और प्रावधान के बारे में यहाँ पर सारा चीज़ लिखा गया। उन 2019 ये सब चीज़ आप लोग देखिएगा, मैं डायरेक्ट टू दी पॉइंट बात करूंगा। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए अर्हता सिविल इंजीनियर में स्नातक प्लस टू वर्ष का न्यूनतम अनुभव, ये सारी चीज़ होने चाहिए। विशेष सर्वेक्षण कानूनों में सिविल इंजीनियर में डिप्लोमा प्लस टू वर्ष मतलब दो वर्ष का न्यूनतम अनुभव होना चाहिए। उसे विशेष सर्वेक्षण में सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए। उसके बाद अमीन में N C V T, S C V T से मान्यता प्राप्त I T I संस्थान से अमानत की डिग्री होना चाहिए। वहीं विशेष सर्वेक्षण लिपिक का अगर फॉर्म भरना चाहिएगा आप तो उसके लिए स्नातक होना नेसेसरी है। वहीं आप कार्यालय परिचारी के लिए भरिएगा तो उसके लिए मैट्रिक होना जरूरी है। दोस्तों यहाँ पर सारी बात बताने के बाद यहाँ पर देखिए दिखा दिया गया है कि विशेष सर्वेक्षण मानदेय आधारित संविदा नियोजन नियमावली 2019 के नियम सात का प्रतिस्थापन उक्त नियमावली 2019 के सात नियम को निम्नलिखित द्वारा देखिए। चयन की प्रक्रिया में देख लीजिए, यहाँ पर मेन चीज़ तो यही है। पदों का चयन बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा के परीक्षा फल के आधार पर प्राप्त अनुशंसा के आधार पर की जाएगी। चयन प्रक्रिया में पदभार कुल रिक्ति के 50% तक का प्रतीक्षा सूची प्रावधान होगा। लीजिए, इसमें भी वेटिंग लिस्ट के बारे में कहानी शुरू हो गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ भी जो है वेटिंग लिस्ट तैयार किया जाएगा, अगले वाले को मौका दिया जाएगा, ज्वाइन नहीं कीजिएगा। प्रतीक्षा सूची की अवधि का निर्धारण निर्धारण विभाग द्वारा किया जाएगा। चयन चालू योजना के वर्तमान योजना अवधि विस्तार तक मान्य होगा, आवश्यकता होने पर अवधि विस्तार किया जाएगा। ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस ही है, बट यहाँ पर एग्जाम एक चीज जोड़ा गया है, है ना। चयन हेतु अधियाचना विभाग द्वारा बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता पार्षद की उपलब्धि कराई जाएगी। चयनित अभ्यर्थी की अनुशंसा प्रतीक्षा सूची के रूप में समय समय पर रिक्ति रिक्त हुए पदों की प्रतीक्षा सूची के माध्यम से भरा जाएगा। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता पार्षद की अनुशंसा की जो कमेटी गठित हुई है उसके अध्यक्ष वगैरह सदस्य देखिए यहाँ पर सारे चीज़, ये सारे चीज़ मेंशन है दोस्तों। तो ये नोटिस सारा जो है मैं अपने ग्रुप पर डाल रखा हूँ दोस्तों। अब आप लोग अपना ओपिनियन दीजिए कि एग्ज़ाम होना चाहिए या जो मेरिट बेस पर जो फॉर्म भरा लिया गया है मेरिट बेस पर भी ही सिलेक्शन होना चाहिए। देखा जाए तो 2019 को देखा जाए उस नियमावली में मेरिट बेस पर ही सभी को, सभी का जॉब हुआ था, है ना। अब 2022 जो कि ख़त्म वर्ष में ये नया नियम आया है उसके अनुसार जो है अब एग्ज़ाम लिया जाएगा। एग्ज़ाम लेने के बाद आपका सिलेक्शन होगा और वेटिंग लिस्ट इसमें भी था उसमें भी था। तो दोस्तों आप लोग का ओपिनियन क्या है ज़रा सा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी हाँ दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye, take care and bye bye.